दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके YouTube चैनल पे। इस वीडियो के अंदर आज आपसे बात करूंगा आज के दिन के पहले टी टेन मैच के बारे में, जो खेला जाएगा CAR vs CLJ के बीच में। तो दोस्तों, मैच जो है काफ़ी शानदार है इन्वेस्टमेंट पर्पज से। ये जो मैच है इस सीजन का पहला क्वार्टर फाइनल का मैच होने वाला है। एक तरफ यहाँ पे अगर आपसे बात करता हूँ CAR टीम के बारे में, तो इस टीम ने इस सीजन के अंदर सात मैच खेले हैं, जहाँ पे सातों के सातों मैच ये वॉन कर गई है। वहीं दूसरी तरफ बात करता हूं CLJ टीम के बारे में, तो इस टीम ने इस सीजन के अंदर सात मैच खेले हैं, जहां पे तीन मैचें वॉन कर गई है, तीन मैचें हार गई है और एक मैच जो है इसका बारिश की वजह से अबॉन्ड हो गया है। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो CLJ की टीम ने इस सीजन एक भी मैच नहीं हारा है। वहीं इन दोनों टीम्स के बीच ना इस सीजन दो मुकाबले ऑलरेडी खेले जा चुके हैं, जो कि CAR की टीम ने बहुत आसानी से वॉन कर लिए हैं। तो यहाँ पे आप लोगों के सामने एक चीज़ तो अभी क्लियर हो गई है कि यहाँ पे जो CAR की टीम है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर टीम है एज कंपेयर टू CLJ। तो हम जो यहाँ पे टीम का कॉम्बिनेशन बनाएंगे वो यहाँ पे छः पाँच का बनाएंगे और हम जो यहाँ पे टीम बनाएंगे वो CAR के फेवर में बनाएंगे। इसी के साथ साथ वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही टीमों के हर एक प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर बताऊंगा, साथ ही साथ उन बॉलर्स के बारे में बताऊंगा जो कि इस मैच में आपको कंफर्म अपने स्पेल के दो ओवर डालते हुए दिख जाएंगे। तो अगर आप लोग एक बेहतरीन स्मॉल लीग की टीम को क्रिएट करना चाहते हो ना, तो वीडियो को आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, उससे पहले आप लोगों से एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप में से मेरे काफ़ी सारे भाई ऐसे होंगे जो इस चैनल की वीडियो को पहली बार वॉच कर रहे होंगे, तो यार आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और सब्सक्राइब करते टाइम इस घंटी वाले आइकन को आप लोग जरूर दबा दीजिएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक करके ना मेरा मोटिवेशन आप लोग जरूर बढ़ाइएगा। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम आपको क्या करना है, आप लोगों को टेलीग्राम से जुड़ जाना है। क्यों आप लोगों को टेलीग्राम से जुड़ना है? देखो, इस मैच की जो भी टॉस रिपोर्ट होगी, जो भी प्लेइंग इलेवन होगी, या फिर जिस टीम से मैं खुद खेलूंगा, वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। कैसे आप लोग जुड़ोगे, आपको क्या करना है, इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलना है। डिस्क्रिप्शन में जो सबसे ऊपर के आपको दो लिंक देखने को मिलेंगे ना, इन्हीं लिंक पे क्लिक करके आपको जुड़ना है। याद रखना, सर्च करके मत जाना। अगर आप लोग सर्च करके जाओगे तो आप किसी गलत चैनल पे ज्वाइन हो जाओगे। तो डिस्क्रिप्शन में जो ऊपर के ये दो लिंक मैंने दिए हुए ना, इनमें से किसी पे भी क्लिक करके आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हो और हमारी फैमिली का हिस्सा बन सकते हो। दोस्तों, यहाँ से हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं, तो यहाँ से आप लोग वीडियो का एक भी पार्ट स्किप मत करिएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में, जहां पे आपको दो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी देखने को मिलेंगे। आप दोनों में से जिसको लेना चाहें उसको ले सकते हैं। दोनों के बारे में बता दूं, सबसे पहले सात्विक नेडी गोटला है जो टीम के लिए विकेट कीपिंग के साथ साथ आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। नेडी गोटला ने इस सीजन के अंदर सात मैच खेले हैं, जहां पे इन्होंने 110 रन बना रखे हैं। रिसेंट फॉर्म भी बहुत अच्छी है, ओपनिंग के साथ साथ आपको विकेट कीपिंग का एडवांटेज दे रहे हैं। इसी वजह से मैं नेडी गोटला को अपनी टीम के अंदर पिक करके चल रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे है रोरी मकमैन, जो कि टीम के लिए आपको विकेट कीपिंग के साथ साथ ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे।
रिसेंट फॉर्म की अगर बात करूँ तो सात मैचेस में रोरी मैकमैन ने खाली यहाँ पे साठ रन बना रखे हैं। ज़्यादातर इनका काम इस सीजन विकेट कीपिंग से रहा है। बाकी बल्लेबाजी की तरफ से देखूँ तो इतनी अच्छी फॉर्म इनकी नहीं रही है, इसी वजह से रोरी मैकमैन को एज अ बैट्समैन मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। बाकी आप चाहें तो नेडी गोटला को छोड़ के रोरी मैकमैन को अपनी टीम के अंदर ले सकते हैं। बैटिंग सेक्शन की तरफ आते हैं तो सबसे पहले है यहाँ पे Taranjeet Singh, one of the best player है तरनजीत सिंह CLJ टीम के, लेकिन लगातार लास्ट तीन मैचेस से आपको दो दो पॉइंट यहाँ पे देते आ रहे हैं। तो तरनजीत सिंह को मैं कहूँगा कि अगेन अपनी टीम में पिक करना। अगर अभी तक आप लास्ट तीन मैचेस से पिक कर रहे थे तो अब भी पिक करना और अगेन अपनी टीम में कैप्टन बनाना, क्योंकि ये ऐसा खिलाड़ी है जो कि अकेले दम पे ना पूरा मैच जिता सकता है। और अगर आप इस सीजन का इसका रिकॉर्ड देखोगे, सात मैचेस में 167 इसने रन बना रखे हैं और पाँच विकेट ले रखी है। बेसिकली मुझे सात मैच नहीं कहना चाहिए, मुझे चार मैच में 167 इन्होंने रन बना रखे हैं और पाँच विकेट ले रखी है। ये चार मैचेस में इन्होंने परफॉर्मेंस दी थी, क्योंकि लास्ट तीन मैचेस से तो ये बंदा परफॉर्मेंस दे ही नहीं रहा है। तो अब देख लो भैया कि अब आपको इसको कैप्टन बनाना है या फिर नहीं बनाना है। मैं अगेन इसको कैप्टन बनाऊंगा और ग्रैंड लीग की बीस की बीस टीम में भी आप इनको कैप्टन दोबारा से बना सकते हो। अरुण पिल्लाई की बात करूं, 75% का सिलेक्शन है टीम के लिए, ओपनिंग आपको करते हुए दिख जाएंगे। आपको बता दूं सात मैच इस सीजन के अंदर अरुण पिल्लाई ने खेले हैं, जहां पे 87 इन्होंने रन बना रखे हैं और तीन विकेट ले रखी है। इन सात मैचेस में दो ओवर की बॉलिंग करवाई गई है, यानी कि ओवर कंप्लीट नहीं करते हैं और पार्ट टाइमर भी हैं, तो इतने कोई खास पार्ट टाइमर बॉलर नहीं है। और अगर आप एज अ बैट्समैन इनका रिकॉर्ड देखोगे तो सात मैचेस में खाली 87 रन है, इतने कोई खास बैट्समैन ये है नहीं। तो ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर सकते हैं, बाकी स्मॉल लीग में लेना चाहें बिल्कुल अपनी टीम में ले सकते हैं, लेकिन इतने सारे ऑप्शन हैं, सभी प्लेयरों को आप अपनी टीम में नहीं ले पाएंगे, किसी ना किसी प्लेयर को तो आपको अपनी टीम में ड्रॉप करना ही होगा। तो मैं अरुण पिल्लाई को ड्रॉप कर रहा हूं। सैयद अली मुर्तज़ा को मैं पिक करके चलूंगा, टीम के लिए दूसरे राउंड पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। जब जब टीम इनको खिलाती है तब तब ये टीम के लिए बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं। अगर आप इस सीजन की परफॉर्मेंस देखेंगे, छः मैच में 148 इन्होंने रन बना रखे हैं। तो अपनी स्मॉल लीग की टीम में मुर्तज़ा को जरूर पिक करिएगा। वासु सैनी टीम के लिए चौथे राउंड पे आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। इसी के साथ साथ एक ओवर की बॉलिंग आपको हर मैच में डालते हुए दिख जाएंगे। इस सीजन सात मैच वासु सैनी ने खेले हैं, जहां पे 63 इन्होंने रन बना रखे हैं और दो विकेट ले रखी है। देखिए वासु सैनी क्या है कि इस सीजन ना थोड़ा सा मैं कहूँगा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे रहे हैं, मतलब 50-60 पॉइंट लगातार दो तीन मैचेस से इन्होंने दिए हैं, लेकिन ये इनके ना नेचुरल परफॉर्मेंस नहीं है। अगर ये चलेंगे ना तो आपको 110 पॉइंट 200 पॉइंट तक एक ही मैच में दे सकते हैं। तो ग्रैंड लीग में एक सजेशन है कि इनको कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करिएगा। कम से कम सात से लेकर आठ टीम में ना वासु सैनी को कैप्टन यहाँ पे जरूर बना लेना। सुहेल शेख की बात करूँ तो इतने खास खिलाड़ी नहीं है। आनंद राजशेखरा की बात करूँ, वन डाउन पे भले ही बैटिंग करने आ रहे हैं, लेकिन सात मैच में मात्र छत्तीस रन है, इनको नहीं लेंगे। फ्रेजर बर्नेट की बात करूँ, सात मैच में यहाँ पे छत्तीस रन इन्होंने बना रखे हैं। आनंद राजशेखरा ने सात मैच में छप्पन रन बना रखे हैं, मैंने आपको गलत रिकॉर्ड बता दिया, यहाँ पे इन्होंने छप्पन बना रखे हैं, फ्रेजर बर्नेट ने छत्तीस रन बना रखे हैं। शिव कुमार पलियार बेसिकली बहुत अच्छे पावर हिटर हैं।
लेकिन इनको बैटिंग ना तीसरे राउंड पे मिल रही है। अगर सीएलजे की टीम इनको ओपन कराती है तो तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेंगे, क्योंकि अगर आप इनका टी टेन का रिकॉर्ड देखोगे ना 2021 में जो टी टेन की सीरीज हुई थी वहाँ पे 10 मैच में 223 इन्होंने रन बनाए थे। तो आप सोच सकते हो किस लेवल के ये प्लेयर हैं। तो आप लोग अपनी स्मॉल लीग की टीम में तभी इनको पिक करिएगा जब ये आपको टीम के लिए ओपनिंग करते हुए दिख जाएँ। उसके बाद यहाँ पे रविंद्र अट्टापट्टू को नहीं लेंगे, एम वाइटकर को आप अपनी टीम के अंदर नहीं पिक करके चलेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ बात करूँ तो अब्दुल आसिफ को अपनी टीम में लेके चलेंगे। दूसरे राउंड पे बैटिंग के साथ साथ आपको दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। सात मैच इस सीजन के अंदर अब्दुल आसिफ ने खेले हैं, जहां पे नब्बे इन्होंने रन बना रखे हैं और छह इन्होंने विकेट ले रखे हैं। बहुत ही तगड़े यहाँ पे बॉलर हैं। अपनी स्मॉल लीग की टीम में आप लोग अब्दुल आसिफ को जरूर लेके चलिएगा। सुहाज खान की बात करता हूं तो इस मैच में मैं सुहाज खान को ड्रॉप करके चलूंगा। रीजन क्या है कि सुहाज खान ना बैटिंग देखो पांचवें राउंड पे करने आते हैं और बॉलिंग में दो ओवर यहाँ पे टीम के लिए कंप्लीट करते हैं। इस सीजन सात मैच में सुहाज खान ने 47 रन बना रखे हैं और यहाँ पे इन्होंने जो है छह विकेट ले रखी है। अब देखो सुहाज खान को मैं बोलूँ तो मैं लेना तो चाहता हूँ, लेकिन क्या है कि ऑलराउंडर सेक्शन में ना आपको काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर देखने को मिल जाएंगे। मतलब छः इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और जिसमें से हमें चार ही चूज़ करने हैं। तो मैं तो छोड़ रहा हूं, आप चाहें तो अपनी टीम में ले सकते हैं। रिकॉर्ड मैंने आपको बता दिया है। हुगो साउथवेल को पिक करूंगा टीम के लिए, वन डाउन पे बैटिंग, दो ओवर की बॉलिंग यहाँ पे दे देंगे। सात मैच इस सीजन के अंदर हुगो साउथवेल ने खेले हैं, जहां पे 126 इसने रन बना रखे हैं और चार इसने विकेट ले रखे। बहुत ही तगड़े यहाँ पे ऑलराउंडर है हुगो साउथवेल, इनको पिक करके चलिएगा। गौरव मिश्रा को अपनी टीम में लेके चलेंगे। सात मैचेस में थर्टी नाइन इन्होंने रन बना रखे हैं और पाँच विकेट ले रखी है। हर मैच में दो ओवर की बॉलिंग देते हैं गौरव मिश्रा, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनको लेके चलिएगा। उसके बाद यहाँ पे निशांत दारवे को तो पिक करना ही नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आदिल राजा, छः मैच में ये बंदा दस विकेट लेके गया है। जब भी टीम इसको खिलाती है ना और जब भी ये टीम के लिए बॉलिंग करने आते हैं, इतना तो कंफर्म है कि ये बंदा एक विकेट तो आपको लेके देगा ही देगा। तो मैं इसी वजह से सुहाज खान के ऊपर आदिल राजा को प्रेफर कर रहा हूं। आप चाहें आदिल राजा को ड्रॉप करके सुहाज खान को ले सकते हैं, लेकिन उस केस में थोड़ा सा क्रेडिट का भी आपको दिक्कत आ सकता है। उसके बाद यहाँ पे अगस्टिन बैटी की बात करूँ तो लगातार अगर आप लास्ट के तीन मैचेस इनके देखोगे क्या परफॉर्मेंस दे रहा है ये बंदा। सात मैचेस में सात विकेट ही लेके जा चुका है। शुरू के कुछ मैचेस में तो इस बंदे ने कुछ परफॉर्मेंस दी नहीं थी, उसके बाद देखो दो विकेट, फिर इस वाले मैच में देखो दो विकेट, फिर इस वाले मैच में देखो दो विकेट। तो बंदा ऐसा है कि दो दो ओवर की बॉलिंग रेगुलर कर रहा है और दो दो विकेट भी ले रहा है। तो अगस्टिन बैटी को ज़रूर पिक करके चलना, खास करके ग्रैंड लीग के अंदर। स्मॉल लीग में चाहो छोड़ सकते हो, क्योंकि मुझे नहीं लगता आपका ओपोनेंट इसको लाएगा। एक परसेंट कोई हाई रिस्की प्लेयर आपके सामने आ गया तो ले आएगा, वरना ग्रैंड लीग में आपके लिए वो अच्छा प्लेयर रह सकता है। शिवम गुप्ता को पिक करेंगे, छः मैचेस में दस विकेट लेके गए हैं।
एडजायर इवांस को पिक करेंगे, सात मैचेस में छः विकेट लेके गए हैं। कहने का बेसिकली मतलब ये है एडजायर इवांस ने तो शुरू में बॉलिंग करी नहीं थी और उसके बाद लगातार लास्ट तीन मैचेस से इस बंदे ने मार्केट में कहर डाल दिया है। लोग अब इसको अपनी टीम में लेके ज़रूर चलेंगे। आनंद राजशेखरा को नहीं लेंगे, शाहरुख शाही को नहीं लेंगे, एम गर्शिमा को नहीं लेंगे, मनमीत कोहली को भी नहीं लेंगे। मनमीत कोहली भी यार बिल्कुल ही ख़राब खिलाड़ी है, पहले तो अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा था, इस सीज़न सात मैच में पंद्रह रन बना के मात्र तीन विकेट है। पता नहीं क्या ही गंदी परफॉर्मेंस इस सीज़न मनमीत कोहली दे रहा है। लेकिन अगर आप पहले का रिकॉर्ड देखोगे, आठ मैच में एक सौ बत्तीस इसके नाम आपको रन देखने को मिल जाएंगे और छः विकेट देखने को मिल जाएगी। तो मनमीत कोहली का क्या है, पहले का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है लेकिन इस सीजन खराब परफॉर्मेंस है, इसी वजह से छोड़ रहा हूँ। राजेंद्र पिस्सल को नहीं लूंगा। उमायर अहमद सैफ़ी की बात करूँ, छः मैच में मात्र चार विकेट है तो इनको भी अपनी टीम में नहीं लेंगे। हैरी सिम्पसन को भी नहीं लेंगे, एक ही मैच टीम ने खिलाया था, उसके बाद कहा था कि आप रेस्ट करो, फिर उसके बाद यहाँ पे उमायर मोहम्मद को लेंगे, सात मैच में नौ विकेट यहाँ पे उमायर मोहम्मद लेके गए हैं। और ए अहमद कयानी इस सीज़न खेले नहीं है। तो हर एक प्लेयर के बारे में समझा दिया है, बस ऑलराउंडर सेक्शन में याद रखिएगा सुहाज खान और यहाँ पे आप अगस्टिन बैटी, इन पे ध्यान रखिएगा। बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो बैटिंग सेक्शन में शिव कुमार पलियार के ऊपर ध्यान रखिएगा अगर ओपन करते हुए दिख जाए, और इसके अलावा अरुण पिलिया। ये जो चार प्लेयर मैंने आपको बताई इन पे ध्यान रखना, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी अब मैं आपको इन सभी प्लेयरों के रिकॉर्ड यहाँ पे दिखा देता हूँ। दोस्तों अब आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख सकते हो। देखो यहाँ पे ना मैंने इनका इस सीजन का तो रिकॉर्ड लिखा हुआ है, वैसे इस सीजन दोनों ही टीमों ने साथ साथ मैचेस खेल लिए हैं तो आपको रिकॉर्ड तो वैसे मुझे पहले के बताने नहीं चाहिए, लेकिन आप में से काफ़ी सारे मेरे भाई ये कहते हैं कि भाई पहले का भी रिकॉर्ड लिख दिया करो, जिससे हमें पहले के भी रिकॉर्ड पता चल, देख के हमें ये पता चल जाए कि प्लेयर की पहले कैसी परफॉर्मेंस थी और इस सीजन कैसी परफॉर्मेंस है। तो सब कुछ यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए लिख दिया है, बस इसका स्क्रीनशॉट लेके रखना। ये जितने भी स्टैट्स मैंने आप लोगों के लिए लिखे हैं ना, ये आपको बाद में टीम बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर देंगे। दोस्तों अब यहाँ पे मैं आपको अपनी स्मॉल लीग की फाइनल टीम दिखा देता हूँ। ये मेरी टीम बनती है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ तो तरनजीत सिंह को अगेन मैं अपनी टीम में कैप्टन बनाऊंगा। मेरे फेवरेट प्लेयर हैं, बहुत ही तगड़े बल्लेबाज हैं। पहले ही मैच में सेंचुरी उन्होंने पिछले सीजन लगाई थी, इस सीजन बल्ला उतना नहीं चला खास करके लास्ट तीन मैचेस में, लेकिन अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं, इसी वजह से इनको कैप्टन बना रहा हूँ। वाइस कैप्टन हुगो साउथवेल को बना रहा हूँ। आप चाहें इसी चीज़ को रोटेट कर सकते हैं। बाकी मेरे हिसाब से ना यहाँ पे ए आसिफ आपके लिए बहुत अच्छी ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के, अगर आप सेफ खेलना चाहते हैं। बाकी किसी भी प्लेयर के ऊपर ध्यान देने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो I hope आपको यहाँ पे वीडियो समझ में आई होगी, वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को लगता है वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव थी तो वीडियो को लाइक करिएगा। टेलीग्राम से आप लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा। चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you so much.